सबको जय यीशु की। प्रभु यीशु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, नवजीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत प्रतिदिन का ईश्वर का जीवंत वचनों को सुनने के लिए, समझने के लिए और उन वचनों के अनुसार जीवन बिताने की शक्ति सामर्थ्य मांगने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज मार्च की तेरह तारीख है, बुधवार है और आज का मुख्य संदेश है कि हम सभी प्रभु पर निर्भर रहें, प्रभु पर भरोसा रखें, प्रभु की इच्छा को जानें और प्रभु की इच्छा के अनुसार जीवन बिताने का प्रयास करें। इसलिए आइए हम आज के वचनों पर हम लोग मनन चिंतन करें। आज का वचन है संत योहन के द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय पाँच पद संख्या सत्रह से तीस का प्रसंग। इस प्रसंग में मुख्य रूप से हम लोग ये देखते हैं, प्रभु यीशु मसीह कहता है, मेरा पिता अब तक काम कर रहा है और मैं भी काम कर रहा हूँ। और इस प्रकार से प्रभु कहता है, जो कुछ भी पिता का है वो मेरा है, जो मेरा है वो पिता का है, मैं और पिता एक हूँ। इस प्रकार से प्रभु अपने पिता पर हर बात के लिए निर्भर रहने का एक विशेष बात प्रकट करते हुए हम सबों को यह सिखाता है, हमें भी अगर ईश्वरीय काम करना है, ईश्वर की सेवा करना है, ईश्वर का प्रचार प्रसार करना है, तो हमें उस ईश्वर के साथ निर्भर रहना, उनके साथ जुड़े रहना बहुत ही आवश्यक है, बहुत ही जरूरी है। इस बात को प्रभु हमें सिखाता, क्योंकि स्वयं प्रभु यीशु मसीह ईश्वर के साथ अटूट संबंध रखते हुए पूर्ण रूप से हर कार्य के लिए उन पर निर्भर रहते थे और उनकी पिता की जो इच्छा है उसको वो पूरी करते हुए जीवन व्यतीत करते थे। इसलिए हमें भी प्रभु यीशु मसीह सिखाते हैं कि हम भी ईश्वर की इच्छा को जानें, उसको ग्रहण करें, उसको समझें और पिता की इच्छा को पूरी करते हुए हम अपने सेवा कार्य को आगे बढ़ाएँ। इसलिए आज के दिन में प्रभु हम सबों को निमंत्रण देता है कि हम सभी पिता की इच्छा को जानने वाले और उसको पूरा करने वाले हम बन सकें। ईश्वर की इच्छा पूरी करने के लिए हमें ईश्वर पर निर्भर रहना बहुत ही जरूरी है। जैसे कि प्रभु यीशु मसीह स्वयं अपने वचनों के द्वारा हमें सिखाता है।
मैं तुम लोगों से यह कहता हूँ, पुत्र स्वयं अपने से कुछ नहीं कर सकता, वह केवल वही कर सकता है जो पिता को करते देखता है, और जो कुछ पिता करता है वह पुत्र भी करता है, क्योंकि पिता पुत्र को प्यार करता है और वह स्वयं जो कुछ करता है उसे पुत्र को दिखाता है। वह उसे और महान कार्य दिखाएगा, जिन्हें देखकर तुम लोग अचंभे में पड़ जाओगे। जिस तरह पिता मृतकों को उठाता और जलाता है, उसी तरह पुत्र भी जिसे चाहता उसे जीवन प्रदान करता है, क्योंकि पिता किसी का न्याय नहीं करता, उसने न्याय करने का पूरा अधिकार पुत्र को दे दिया है। इस प्रकार से प्रभु हमें समझाता है कि पिता की सारी योजना, सारी इच्छा, सारा कारोबार पुत्र पिता के इच्छा के अनुसार निभाता है और उसके लिए पुत्र यीशु पिता पर निर्भर रहता। उसी प्रकार से हम सबों को भी उस पिता की इच्छा पूरी करने के लिए उस पिता पर निर्भर रहना, उस पर एक होके जीवन व्यतीत करना बहुत ही जरूरी है। अन्यथा हम अपनी इच्छा पूरी करेंगे, अपनी योजना के अनुसार कार्य करेंगे, और तब क्या होता है, जब हम अपनी ही इच्छा को लागू करेंगे, अपनी इच्छा के अनुसार कार्य करेंगे, तब हम पिता की महिमा नहीं कर सकते, बल्कि हम अपने कार्यों को कर पाएँगे, लेकिन उसमें से हम पिता की ना इच्छा पूरी करेंगे, ना पिता की सेवा कर पाएँगे। इसलिए पिता की सेवा करने के लिए, पिता की इच्छा पूरी करने के लिए हमें पिता पर निर्भर रहना और उसकी इच्छा को जानते हुए उसके अनुसार जीवन व्यतीत करना बहुत ही जरूरी है। और एक बात प्रभु हमें आज के दिन में सिखाता है, ईश्वर ने हमें बहुत कुछ दिया है, अलग-अलग प्रकार के वरदान दिए हैं, अलग-अलग प्रकार की खूबियां दी हैं, क्षमताएं दी हैं। इन सबको हमें पिता की महिमा के लिए हमें इस्तेमाल करते हुए सेवा करना आवश्यक है, क्योंकि जो कुछ भी प्रभु ने हम सबों को दिया है वो केवल हमारे लिए नहीं, वो सबके साथ बांटने के लिए। इस प्रकार से हम उस सेवा के द्वारा हम अपने प्यार को, अपने खूबियों को, अपने वरदानों को एक दूसरे के साथ साझा करते हुए, एक दूसरे के हित के लिए कार्य करते हुए हम पिता की महिमा करें। इसलिए प्रभु ने हम सबों के सब चीजों को दिया है, इसलिए उसके अनुसार हम उसका इस्तेमाल करें और पिता की महिमा करें। इसलिए प्रभु हमें बुलाता है। और एक महत्वपूर्ण बात आज के दिन में प्रभु हमें सिखाता है कि हमें अनंत जीवन प्राप्त करना है, और अनंत जीवन प्राप्त करने के लिए हमें ईश्वर की शिक्षा सुनना है, उसके भेजे हुए उसके पुत्र प्रभु यीशु पर विश्वास करना है और उस विश्वास के जीवन को हर दिन हमें जीना है, जो कि इतना आसान नहीं है, बहुत ही कठिन है। जहाँ चुनौतियाँ आएँगी, जहाँ पर अलग अलग प्रकार की परेशानियाँ आएँगी, और इन सभी का सामना करते हुए उस विश्वास के जीवन को बुलंद इरादों से जी जीते हुए, ईश्वर के शिक्षा पर दृढ़ बने रहते हुए हम उस अनंत जीवन को प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए प्रभु हमें आज के सुसमाचार के द्वारा सिखाता है कि हम उस पिता को जाने, पिता के पास जाएँ, उसकी शिक्षा को सुने, उसकी इच्छा को जाने, उसको ग्रहण करें और उसकी इच्छा के अनुसार जीवन व्यतीत करने के लिए, और विशेष रूप से उसके पुत्र प्रभु यीशु मसीह जो हम सबों के मुक्तिदाता है, जिसको इस धरती पर मुक्तिदाता के रूप में भेजा है, उस प्रभु पर विश्वास करते हुए विश्वास का जीवन जीने के लिए प्रभु हमें आज के दिन में बुलाता है। आइए भाइयों बहनों, आज के दिन, आज के संदेश को हम अपने दिल में रखें, प्रभु से विश्वास का वरदान मांगें, जिससे कि हम विश्वास का जीवन जीते हुए उस पिता पर निर्भर रहें, प्रभु यीशु पर भरोसा विश्वास करते हुए, और हमारे कार्य इसी के अनुसार हो, जिससे कि हम उस पिता की महिमा अपने सेवा कार्यों के द्वारा करने वाले बन सकें। वही प्रभु हम सबों को आशीष बरकत प्रदान करें। आमीन।